पार्थिबन, जिन्हें पार्थी के नाम से भी जाना जाता है, एक स्कूल परिसर में प्रवेश करने वाले हाइना को गिराया तो प्रदर्शित होती है जोशी, एक वन विभाग के अधिकारी, कश्मीर में एक और तमिल व्यक्ति और उनकी पत्नी प्रिया के साथ पार्थी और उनके परिवार मित्र रिश्ते हैं। एक गिरोह जो लोगों को लूटता है, पार्थी के शहर में अपने हत्या से एक हत्यारा, जो महिलाओं की हत्या करने की ख्वाहिश रखता है, पार्थी के दुकान पर काम करने वाले के द्वारा प्रेरित होकर दुकान की लूटाई करने का फैसला करता है। परिस्थिति गर्म हो जाती है और पार्थी को उन लुटेरों को अपना उपयोग उचित रूप से प्रदर्शित होता है और इससे लोगों के बीच संदेह पैदा होता है, उसे हत्या का दोषी ठहराया जाता है, लेकिन जोशी साबित करता है कि पार्थी ने अपने परिवार की सुरक्षा के लिए हत्या की थी और सफलतापूर्वक वकील को इसे स्वायत्त प्रतिरक्षा के मामले के रूप में बंद करने के लिए प्रेरित किया। पार्थी के वीरता को राष्ट्रीय ध्यान मिलता है और डास और कंपनी के सदस्यों द्वारा नोटिस किया जाता है, जो भाई एंटनी और हेरोल्ड डास द्वारा संचालित एक तंबाकू कारखाने हैं। वे संदिग्ध हैं कि पार्थी एंटनी के मृत पुत्र लियो डास हैं। पार्थी इन सभी घटनाओं से आत्मिक रूप से प्रभावित होते हैं और अपने और अपने परिवार को अपने घर में सीमित करते हैं, सुरक्षित जोन में रहने का प्रयास करते हैं। प्रिया की परेशानी के कारण वह धैर्य बटोरता है कि कुछ खरीदारी के लिए बाजार में जाए। तब तक हत्या हुई हत्यारे के परिवार के सदस्य पार्थी को मारने की कोशिश करत।